अगर आपको पता चले कि आप
और पढ़ने के बाद आप
In association with Kutumb app.
अनेक ग्रुपों से पाइए छुटकारा, आपके संगठन का अपना ऐप कुटुंब ऐप।
फुर्सत की सलाह आज अपने पास खूब सारी है। पिछले एक वीक में अपने राम ने खूब पढ़ाई की और खूब दिखाई भी की। तो मैं कुछ सीरीज आपको रिकमेंड करना चाहूंगा। एक सीरीज तो मैंने इसलिए देखी क्योंकि उसका नाम बड़ा लंबा था। इस सीरीज का नाम है the women in the house, the women in the house across the street from the girl in the window. ये नेटफ्लिक्स की सीरीज है। अच्छी चीज ये है कि 20-22 मिनट के ही एपिसोड हैं, टोटल 8 एपिसोड हैं। एक बहन जी हैं एना नाम की, अपने घर में अकेली रहती हैं, उनकी जिंदगी में कुछ त्रासदियां हुई हैं, तो वो बैठी रहती हैं रेड वाइन लिए खिड़की पे और सामने कुछ कुछ देखती रहती हैं, देखती हैं, फिर उनकी दिलचस्पी पैदा होती है और उसके बाद ये 8 एपिसोड जो है 20-22 मिनट के आपको एक रोलर कोस्टर राइड करवाते हैं। क्रिस्टन बेल हैं, गॉसिप गर्ल में इनकी आवाज़ है एज अ नरेटर, कई कॉमेडी फिल्म्स में भी आई हैं, लीड रोल में है, तो मजा आया देख के, है ना। दूसरी सीरीज जो मैं देखने का इरादा रखता हूँ वो है द ग्रेट इंडियन मर्डर। मेरे बहुत प्रिय हैं तिग्मांशु धूलिया, जिन्होंने हासिल, पान सिंह तोमर, साहब बीवी गैंगस्टर, कई कमाल की फिल्में बनाई हैं, तो उन्होंने इसे डायरेक्ट किया है। विकास स्वरूप, जिनकी क्यू एन ए नाम की नॉवेल पर स्लम डॉग मिलियनेयर बनी थी, उनके दूसरे नॉवेल पर ये सीरीज बनी है, डिज्नी हॉटस्टार पे है, तो इसको देखने का इरादा रखता हूँ। The women in the house को मैं देख चुका हूँ, द ग्रेट इंडियन मर्डर को देखने का इरादा रखता हूँ। तीसरा मैं आपको रिकमेंडेशन दूंगा कपिल शर्मा का जो नेटफ्लिक्स पे स्टैंड अप कॉमेडी आई है, आई थिंक इसका title I am not done yet. मैं व्यक्तिगत रूप से कपिल शर्मा की कॉमेडी, खासतौर पे उनके शो में जो कॉमेडी होती है, उससे इत्तेफाक नहीं रखता हूँ। कई बार मैं नेता नगरी और दूसरे मंचों पर कह चुका हूँ, लेकिन ये शो काफ़ी सही है। अपने फेल्योर्स को, अपने डिप्रेशन को, अपने अल्कोहलिक होने को स्वीकार करना बहुत बड़ी बात है। अपनी गलतियों को सार्वजनिक रूप से स्वीकार करना, क्योंकि स्वीकार के बाद ही वो कोर्स करेक्शन का रास्ता अख्तियार किया जाता है, और वो बहुत इंस्पायरिंग भी है, मूविंग भी है। सो आई रिकमेंड दैट. इसके अलावा कुछ किताबें हैं जो मैं आपको बताना चाहूँगा। एक किताब है हिंदयुग से आई है, लाल चौक के नाम से, रोहिन कुमार की किताब है। आरजेडी सांसद मनोज झा ने भी राज्यसभा में चर्चा के दौरान इस किताब का जिक्र किया, इसको पढ़ने का मैं इरादा रखता हूँ। दूसरी किताब जो मैंने ट्विटर पे भी पोस्ट की है, the tombstone in my garden, ये स्पीकिंग टाइगर से किताब है। 5 कहानियां हैं इसमें जिनकी ये किताब है।
स्टोरीज फ्रॉम नागालैंड नागालैंड की ये राइटर हैं टेमसुला एओ मतलब मुझे पता नहीं मैं इसका प्रोनाउंसिएशन कैसे करूँगा। ए ओ ऐसे है। तो इन्होंने ये लिखी है और पहली ही कहानी से you feel hooked आप जुड़ जाते हैं इन कहानियों के साथ। दीमापुर स्टेशन, वहाँ पे नंदू नाम का एक पोर्टर है, कुली है, जो मूलतः बिहार से आया है, लेकिन कई दशक पहले आया है और नगमी समेत कई जो स्थानीय भाषाएं हैं नागालैंड की, उनमें अभ्यस्त है और उसको एक रोज एक लड़का मिलता है, उसको वो पालने लगता है। फिर आगे क्या होता है, ये आप कहानी पढ़ के और कहानियां पढ़ के, इस कहानी का नाम प्लेटफॉर्म है, एक्सप्लोर करेंगे। So I highly recommend this book. तीसरी है कबीर संजय की लिखी हुई, ये वाणी प्रकाशन से है किताब, चीता भारतीय जंगलों का गुम शहजादा। और हम लोग को ऐसे चीता सुनते ही दो तीन चीजें याद आती हैं कि पहले इंडिया में चीते होते थे और शिकार पे जो लोग जाते थे वो चीतों को अपने साथ ले जाते थे और पालतू की तरह, मतलब उनको खास तौर पर ट्रेन किया जाता था शिकार के लिए। मैं जल्दी जल्दी पन्ने पलट रहा हूँ कि शायद मुझे वो फोटो दिख जाए तो मैं आपको दिखा पाऊँ। ये देखिए, ये बिल्कुल आखिरी में ये फोटो है, है ना। कुर्सी पे लोग बैठे हैं, किनारे चीते बंधे हुए हैं ये, और ये रियल फोटो भी है इसमें, ये देखिए, है ना, जिसमें चीते को बिल्कुल पालतू की तरह। तो ये बड़ी कमाल की किताब है चीता, और बहुत सारी जानकारियां आपको मिलेगी। क्यों चीता सबसे तेज है लेकिन वो तीन सेकंड चार सेकंड तक ही उस रफ्तार से दौड़ पाता है, और फिर क्यों उसको स्लो डाउन होना पड़ता है वरना हार्ट अटैक हो जाएगा, कहाँ पाया जाता है, कैसे उसका इस्तेमाल होता था। So I strongly recommend this. कुछ पुरानी किताब है पर मुझे लगा कि हिंदी की किताबें भी जरूर रिकमेंड करनी चाहिए। एक ये पत्रिका आती है, वेबसाइट भी चलती है, सदा नीरा के नाम से, और सदा नीरा का ये अंक आया है वैली ऑफ वर्ड्स, और इसको पढ़ने का मैं इरादा रखता हूँ। इसमें अंग्रेजी की कई चीज़ें हैं और जिनका जाहिर सी बात है कि हिंदी में अनुवाद किया गया है, और इसके अलावा गैर अंग्रेजी चीज़ें तो है ही। सदा नीरा वेबसाइट भी आपको ज़रूर देखनी चाहिए, साहित्य में बहुत महत्वपूर्ण काम है। तो आज की मेरी रिकमेंडेशंस इतनी ही है। मैं एक बार कागज़ पे नज़र डाल रहा हूँ, कुछ छूट तो नहीं गया। आज के नेता नगरी में इतना ही। आप अपना ख्याल रखिए। पूरा एपिसोड आपको कैसा लगा ज़रूर बताइए। शुक्रिया।